दोस्तो साव सभीनिता प्रभास और एक्टरस किर्ती सेनन स्टारर आधी पुरुष रिलीस से पहले ही विवादों में गिर गई हैं इस फिल्म में भगवार राम और रामैट स्योड़े किरदारों के साथ हुए बदलावों से लोग काफी जादा नाराज हैं ऐसे में फिल्म का टीजर सामने आने के बाद से ही लोग लगातार इस फिल्म का विरोध कर रहे हैं यहां तक कि अब सोचल मेडिया पर भी इस फिल्म को बॉयकॉट करने की मांग हो रही है अब फिल्म को लेकर एक और आपत्ती सामने आई है दरसल तमाम विवादों की बीच अब इस फिल्म के पोस्टर को लेकर भी सवाल उटने लगे हैं जी हाँ दोस्तों हाल ही में एक एनिमेशन फिल्म के स्टूडियो के मेकर्स पर आदी पुरुष क्या पोस्टर कॉपी करने का आरूप लगाया गया है स्टूडियो ने हाली में सोचल मीडिया पर अपनी बात को सावित करने के लिए एक पोस्ट भी शेयर किया इस पोस्ट में उन्होंने एक कोलास साजा किया जिसमें भगवान चिव हाथ में दुनिश पकड़े हुए नजर आ रहे हैं और दूसरी तरव आदी पुरुष का पोस्ट नजर आ रहा है पोस्ट को शेयर करते हुए स्टूडियो ने कैप्शन में लिखा ती स्रीज कितने शर्म की बात हैं आपको औरीजन क्रियेटर को टैग करना चाहिए था जिसने ये बनाया है हलांकि बाद में एनिमेशन स्टूडियो ने अपनी ये पोस्ट डिलीट भी कर दी इसके अलावा एनिमेशन स्टूडियो का आर्टिस्ट विवेक नाम ने लिंक्डिन पर फिल्म के मेकर्स पर आरोप लगाते हुए कहा कि मेकर्स ने आर्टवर को खराब किया है विवेक ने ये भी बताया कि जिस दिन उन्होंने इस फिल्म का पोस्टर रिलीस होने के बाद देखा तो उन्हें काफी बुरा लगा मेरे पुराने आर्टवर को कैसे इन लोगों ने भगवार राम को दिखाने के लिए इस्तेमाल किया है लोग पहले भी मेरे आर्टवर को कॉपी करने के कोशिश कर चुके हैं लेकिन जब मैंने बड़े पर पर कॉपी होते हुए देखा तो मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लगा फिल्म की बात करें तो आदीपुर्च अगले साथ सक्रांती के मौके पर चिनिमा घुरूम बर रिलीस की जाएगी फिल्म में प्रभास राम के किर्दार में नजर आएंगे जब कि अक्टर्स करती सेनन मातर सीता की भूमिका निभाएंगी वहीं सैफ अलिकान रावड का रोल अदा करेंगी खालंके फिल्म का टीजर सामने आने के बाद से लोग काफी जब इस फिल्म का घ्रोध कर रहे हैं तरफ जहां लोग फिल्म के बीएफेक से नाराज हैं वहीं कुछ लोग इस फिल्म को सैफ अलिकान के रावड के लुक के कारण नाखुश हैं दोस्तों फिलाल आपका इस बारे में क्या राए हैं आपने राए कमेंट सेशन में जरूर दें और ऐसे अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे योट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करें धन्यवाद